हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मनीष और DAV GURU के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग साइंस को स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें कि आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर का टाइटल है nutrition in living organism, that is plants. Same topic के अंदर में हमें प्लांट्स के बारे में भी पढ़ना है चैप्टर वन में, और चैप्टर टू में हमें एनिमल्स के बारे में पढ़ना है। इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि प्लांट्स को किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ताकि वो हमारे प्लेनेट अर्थ पे सर्वाइव कर सके और वो उन नीड्स को कैसे फुलफिल करते हैं। इससे पहले के सभी वीडियो जो कि मैंने डीएवी स्टूडेंट्स के लिए बनाए हैं, आपको subject wise, class wise playlist में मिल जाएंगे। आप वहां से जाके उन वीडियोस को देखना और वीडियोस अगर हेल्पफुल लगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह डीएवी स्टूडेंट्स के लिए वीडियोस आते रहते हैं। ओके, तो चैप्टर को स्टार्ट करें उससे पहले देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हमें कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ना है, ताकि कोई कन्फ्यूज़न न रहे और सिस्टमेटिकली सारा टॉपिक हमारे दिमाग में बैठता जाए। तो सबसे पहले हमें पढ़ना है, जो पहला टॉपिक हमारा है वो है मोड्स ऑफ Nutrition, यानी कि जो प्लांट्स होते हैं उनको जो जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जो जो कंपोनेंट्स का ज़रूरत पड़ता है अपने फूड बनाने के लिए, उसको वो कैसे कैसे किस किस तरीके से कौन कौन से प्रोसेस से एक्वायर करते हैं, उसके बारे में डिटेल में हमें पढ़ना है। उसके बाद जो अगला टॉपिक हमारा होगा वो है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस जो है प्लांट्स के फूड मेकिंग प्रोसेस को बोलते हैं, तो ये कैसे होता है और उसके अंदर ही एक और टॉपिक हमें पढ़ना है, raw materials required for photosynthesis. इस प्रोसेस के लिए क्या-क्या चाहिए होता है उसके बारे में हमें पढ़ना है इस टॉपिक के अंदर में। उसके बाद जो तीसरा टॉपिक हमारा है वो है other mode of nutrition in plants. Plants में फोटोसिंथेसिस के अलावा और क्या-क्या मोड ऑफ Nutrition है, यानी कि और किस-किस तरीके से वो फूड बनाते हैं, उसके बारे में हमें इस टॉपिक के अंदर में पढ़ना है। अगला जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो है mode of nutrition for other organism. Plants के अलावा जितने सारे ऑर्गेनिज्म हमारे प्लेनेट अर्थ पे हैं उनका क्या मोड ऑफ Nutrition है, इसके बारे में इस टॉपिक के अंदर में हमें पढ़ना है। और फाइनली जो लास्ट टॉपिक हमारा है वो है how are nutrients replenished in the soil. Plants जितने हैं, जितने सारे एनिमल्स हैं, वो सब जो न्यूट्रिएंट्स सॉइल से यानी कि मिट्टी से ले लेते हैं, फिर वापस से वो मिट्टी में कैसे जाता है, रिप्लेनिश कैसे होता है, इसके बारे में हमें फाइनली लास्ट टॉपिक में पढ़ना है। यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में लिखा है, in class six we have already learn that food is essential for all living organism. हमने क्लास सिक्स में पढ़ा था कि फूड जो है वो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत ज़रूरी है। We also learn that carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals are all important components of our food. और हमने ये भी पढ़ा था कि हमारे फूड का जो पांच इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है उसमें कौन-कौन से हैं। पहला है कार्बोहाइड्रेट, दूसरा प्रोटीन्स, तीसरा फैट्स, चौथा है विटामिन्स और पांचवा है minerals. These components of food are necessary for our body and are called nutrients. और यही पांच कंपोनेंट को जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, इसी को हम लोग न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। The nutrients enable living organism टू बिल्ड देयर बॉडीज़. और ये सब जो न्यूट्रिएंट्स हैं इसके कारण ही जितने सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनका बॉडी बिल्ड हो पाता है। To grow, to repair damage parts of their bodies and to provide the energy to carry out life processes. और बॉडी बिल्ड होता है, उसके अलावा और क्या-क्या होता है, जितने सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो ग्रो कर पाते हैं, उनका जो बॉडी का डैमेज पार्ट है वो रिपेयर हो पाता है इन्हीं न्यूट्रिएंट्स के कारण। और उसके अलावा जो एनर्जी एनिमल्स और प्लांट्स को चाहिए ताकि वो अपने लाइफ प्रोसेसेस को कंप्लीट कर पाए, वो सब एनर्जी भी इन्हीं न्यूट्रिएंट्स के कारण उन्हें मिलता है। Nutrients are taken in through their food by living organism. Nutrients जो है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर में कैसे जाता है, थ्रू देयर फूड, उनके फूड के थ्रू जाता है। And are utilized in their bodies, और वही न्यूट्रिएंट्स उनके बॉडी में जाकर यूज हो जाता है। This process of obtaining and utilizing food by an organism is known as nutrition. और इसी प्रोसेस को, जिस प्रोसेस के थ्रू कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म फूड को ऑब्टेन करता है और उसको यूज़ करता है, इसी प्रोसेस को हम लोग Nutrition बोलते हैं। तो यहाँ पे दो डेफिनेशन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको आपको याद रखना है। पहला यहाँ पे है न्यूट्रिएंट्स का डेफिनेशन और दूसरा है यहाँ पे Nutrition का definition. The process of obtaining food is not same in all organism. जितने सारे ऑर्गेनिज्म हमारे प्लेनेट अर्थ पे है सभी एक ही तरह से फूड को ऑब्टेन नहीं करते हैं, सबके खाने का तरीका अलग-अलग होता है। On the basis of food habits, the mode of obtaining the required nutrition by the body have been divided into the following two categories. और इसी के आधार पर हम लोग किस तरीके से कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म फूड को ऑब्टेन करता है, यानी कि फूड को लेता है अपने बॉडी के अंदर, उसी आधार पर हम लोग दो कैटेगरी में लिविंग ऑर्गेनिज्म को बांट देते हैं। पहला कैटेगरी है ऑटोट्रॉपिक Nutrition वाले ऑर्गेनिज्म का, जिसमें कि ऐसे ऑर्गेनिज्म आते हैं जो कि अपना फूड खुद से बना लेते हैं, उनको किसी और दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड नहीं होना पड़ता है। और जो दूसरा, दूसरा कैटेगरी है वो है हेट्रोट्रॉपिक Nutrition वाले ऑर्गेनिज्म का, जिसमें कि वैसे ऑर्गेनिज्म आते हैं जो कि किसी न किसी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं। तो ऑटोट्रॉपिक में वैसे आएंगे जो कि किसी पे डिपेंड नहीं करते हैं, और हेट्रोट्रॉपिक में वो आएंगे जो कि किसी न किसी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए। तो यहाँ पे ऑटोट्रॉपिक का डेफिनेशन दिया है, It is the mode of nutrition in which organism can make their own food from the simple raw materials. Autotrophic nutrition ऐसा मोड ऑफ Nutrition है जिसमें कि लिविंग ऑर्गेनिज्म अपना फूड खुद से बना लेते हैं, सिर्फ उनको कुछ रॉ मटेरियल्स चाहिए होता है। All green plants and some bacteria are autotrophs. और जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं और कुछ बैक्टीरिया है ऑटोट्रॉपिक Nutrition को फॉलो करते हैं और उनको हम लोग ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं क्योंकि वो ऑटोट्रॉपिक Nutrition को फॉलो करते हैं। In Greek auto equal to self, self यानी कि खुद से, एंड ट्रॉफ यानी कि Nutrition, और इसी दोनों वर्ड को मिलाकर ऑटोट्रॉफ्स बना है। अगला जो कैटेगरी होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म का वो होता है हेट्रोट्रॉपिक Nutrition को फॉलो करने वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो हेट्रोट्रॉपिक Nutrition क्या है?
It is the mode of nutrition in which organism can not prepare their food on their own. ये ऐसा मोड ऑफ Nutrition है जिसको फॉलो करने वाले ऑर्गेनिज्म अपना फूड खुद से नहीं बना सकते हैं। And depend on other for it, और अपने फूड के लिए किसी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड होते हैं वो। All animals and few plants, मतलब जितने सारे एनिमल्स हैं और कुछ गिने चुने प्लांट्स हैं, आर हेट्रोट्रॉप्स, वो हेट्रोट्रॉप्स के कैटेगरी में आते हैं। हेट्रोट्रॉप्स भी दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, जिसमें कि पहला है हेट्रॉन, जिसका मतलब होता है अदर यानी कि कोई और, और दूसरा है ट्रॉफ यानी कि Nutrition, वो तो हम लोग यहाँ पे देखे ही। ऑटोट्रॉप्स और हेट्रोट्रॉप्स का यहाँ पे एक एक एग्जाम्पल दिया गया है, जिसमें कि पहला एग्जाम्पल है ऑटोट्रॉप्स का, जो कि है एक प्लांट, और उसके बारे में यहाँ पे लिखा है I can prepare my own food by using water and carbon dioxide in the presence of sunlight that is captured by chlorophyll. अब यहाँ पे ध्यान से देखो, जो जो चीज़ प्लांट को ज़रूरत पड़ रहा है इसका फूड को बनाने के लिए, उन्हीं चीज़ों को तो हम लोग रॉ मटेरियल्स बोलेंगे ना। तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ का ज़रूरत पड़ रहा है, पहला है वाटर, दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड जो कि हम लोग छोड़ते हैं इन्वायरमेंट में, तीसरा है सनलाइट, सनलाइट इसको सूरज से मिल जाता है, और जो चौथा है क्लोरोफिल, ये प्लांट के लीव्स में प्रेजेंट होता है। तो ये सब जो चारों चीज़ है, चारों रिक्वायरमेंट है, इसी के बेसिस पे, इसी को यूज़ करके प्लांट्स अपना फूड बना लेते हैं। उसके बाद जो दूसरा कैटेगरी हमने पढ़ा अभी हेट्रोट्रॉप्स का, हेट्रोट्रॉप के कैटेगरी में जितने सारे एनिमल्स हैं वो आते हैं। तो इसके बारे में क्या लिखा है, I can not prepare food on my own, मतलब ये अपना फूड खुद से नहीं बना सकते हैं। I depend on plants for food, ये सब जो है किस पे डिपेंड करते हैं, प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए। यहाँ पे इस वाले फ्लो चार्ट में मोड ऑफ Nutrition कितने टाइप का होता है वो दिखाया गया है। मोड ऑफ Nutrition अभी जस्ट हमने पढ़ा कि दो टाइप का होता है, एक होता है ऑटोट्रॉफिक Nutrition, दूसरा होता है हेटेरोट्रॉफिक Nutrition. ऑटोट्रॉफिक यानी कि ऐसा मोड ऑफ Nutrition जिसको फॉलो करने वाले ऑर्गेनिज्म खुद से अपना खाना बना लेते हैं, वो अपना फूड खुद से सिंथेसाइज करते हैं। एंड हेटेरोट्रॉफिक Nutrition को फॉलो करने वाले ऑर्गेनिज्म अपना फूड खुद से नहीं बना सकते हैं, वो किसी दूसरे प्लांट या एनिमल पे डिपेंड होते हैं। तो ऑटोट्रॉफिक Nutrition को फॉलो करने वाले जो भी ऑर्गेनिज्म हैं, जितने सारे प्लांट्स हैं वो सब इसके अंदर में आएंगे, ऑल ग्रीन प्लांट्स, और कुछ एक्सेप्शन भी है उसके बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे हेटेरोट्रॉफिक Nutrition को फॉलो करने वाले कौन-कौन हैं, animals, man, non green plants, ये सब हेटेरोट्रॉफिक Nutrition को फॉलो करने वाले हैं, यानी कि ये दूसरे प्लांट या एनिमल पे डिपेंडेंट होते हैं। अब यहाँ पे हेटेरोट्रॉफिक Nutrition को फर्दर तीन कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है, जिसमें कि पहला है सेप्रोट्रॉफिक Nutrition, दूसरा है पैरासाइटिक Nutrition और तीसरा है होलोजोइक Nutrition. तो इन सब के बारे में हम लोग चैप्टर 1 में भी कुछ टॉपिक्स को कवर करेंगे और चैप्टर 2 में भी आगे डिटेल में हमें इन सारे टॉपिक्स के बारे में पढ़ना है। तो सेप्रोट्रॉफिक Nutrition ऐसे Nutrition को बोलते हैं जिसमें कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म किसी डेड प्लांट या एनिमल से अपना फूड एक्वायर करता है, जैसे कि फंगी हो गया, मशरूम, Bread mould and some bacteria, ये सब सेप्रोट्रॉफिक Nutrition को फॉलो करते हैं। हेटेरोट्रॉफिक Nutrition का दूसरा जो टाइप है वो है पैरासाइटिक Nutrition। इस मोड ऑफ Nutrition को फॉलो करने वाले ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से ही अपना Nutrition एक्वायर कर लेते हैं, जैसे कि डॉडर, अमरबेल जिसको बोलते हैं। अमरबेल खुद से अपना फूड नहीं बनाता है, वो दूसरे प्लांट पे जाके लग जाता है और उससे उसका फूड ले लेता है। हेटेरोट्रॉफिक Nutrition का तीसरा जो टाइप होता है वो है होलोजोइक Nutrition, और इस मोड ऑफ Nutrition को फॉलो करने वाले अमीबा होते हैं और ह्यूमंस होते हैं। होलोजोइक Nutrition के बारे में भी हमें चैप्टर 2 में डिटेल में पढ़ना है। इस मोड ऑफ Nutrition को फॉलो करने वाले ऑर्गेनिज्म का जो फूड होता है वो या तो सॉलिड फॉर्म में होता है या तो लिक्विड फॉर्म में, और उस ऑर्गेनिज्म के अंदर फूड जाने के बाद उसका डाइजेशन होता है, जैसे कि हमारे अंदर होता है। इसीलिए यहाँ पे एग्जाम्पल में ह्यूमंस और अमीबा लिखा है। अमीबा के अंदर भी फूड का डाइजेशन होता है और वो भी फूड को सॉलिड फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म में अपने अंदर लेते हैं। आगे यहाँ पे डू you know में एक पॉइंट दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसमें कि बताया गया है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में जिसका नाम है यूग्लीना। वही लिखा है Euglena is a is an organism that shows both autotrophic and heterotrophic mode of nutrition. Euglena एक ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ Nutrition दोनों को फॉलो करता है, मतलब दोनों तरीके से फूड एक्वायर करता है। It has both plant and animal like feature. इसके अंदर प्लांट लाइक फीचर भी है और एनिमल लाइक फीचर भी है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में हमने जाना कि कितने सारे टाइप के मोड ऑफ Nutrition होते हैं और उनके बारे में ब्रीफली हमने कुछ कुछ समझ लिया। आने वाले वीडियोस में हम लोग बाकी बचे हुए टॉपिक्स को कवर कर लेंगे और एक वीडियो में हम लोग सेपरेटली क्वेश्चन आंसर को कवर कर लेंगे। आई होप आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और जितना टॉपिक मैंने एक्सप्लेन किया सभी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करना। और अब आप अपनी क्लास के जितने सारे नोट्स है उसको हमारे वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर किसी भी चैप्टर का नाम सर्च करके उस चैप्टर का जितना सारा नोट्स है उसको आप डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।
Yeah.